हेलो फ्रेंज तो आज हम मक्की के आटे का साजा बनाने वाले हैं वैसे इसे कुछ लोग मक्की का आटा भी बोलते और कुछ लोग साजा भी बोलते और पता है कुछ लोग तो खीचो भी बोलते इसको और ये राजस्तान में जादा बनता है और बता है इस ताजे को बनाते बनाते हमें सिर्फ कुछ चीजों का हियान रखना है जिससे ये बिलकुल प्रॉपर बनेगा यानि कि इसमें गुटलिया भी नहीं होगी और ना तो ये ढीला बनेगा और ना ही टाइट बनेगा तो पानी भी हम बिल्कुल बराबर मात्रा में लेने वाले तो आईए देख लेते हैं इसे कैसे बनाया जाता है तो शुरुआत ही हम सबसे important step से करेंगे तो हमी क्या करना है एक bowl में एक cup मक्की का आटा लेना है और इसमें दो चमश तेल डालना है और इसे बिल्कुल एक सार कर लेना है अगर हमने ये step को skip कर दिया न तो मक्की का आटा बनाते बनाते गुटलिया पर जाएगी फिर आप बोलेंगे ये तो अच्छे से mixी नहीं हुआ फिर हमें क्या करना है जिस बरतन में इसे बनाना है न उसी बरतन में हम तीन कप पानी ले लेंगे मक्की का आटा जितना लेंगे उससे तीन गुणा हमें पानी लेना है इसी में हम क्या करेंगे हींग डालेंगे नमक, हल्दी पावडर, धनिया पावडर हरे मिलश एट करेंगे, जीरा डालेंगे तो जीरा हमें पूरा ही डालना है फिर एक टेबल स्पून हमें क्या करना है साजा के फूल यानि की पापड का जो सोडा रहता है उसे एड़ करना है और इसे उबल दे देना है अच्छे से उबलने के पाद ग्यास का फ्लेम लो कर देंगे और मकी का आटा एड़ करेंगे थोड़ा थोड़ा करके मकी का आटा डालते जाएंगे और लगातार मिक्स करते जाएंगे तो मैंने यहाँ पर mix करने के लिए बेलन का use किया है क्योंकि बेलन से यह काफी आसानी से mix हो जाता है लगातार mix करते वे हम क्या करेंगे low medium flame पर इसे पकाएंगे धक्कन लगा देंगे तो धक्कन लगाने की बात 5 मिनिट तक low flame पर cook करेंगे अब यह अच्छे से cook हो चुका है तो हमें क्या करना है गैस का flame off कर देना है और इसे 2 मिनिट बिल्कुल ऐसे ही रहने देंगे रैचिली फ्लेक्स और धनिया डाल कर फिर इसे serve करेंगे अब इसे serve करने का तरीका क्या है तो simply हमें क्या करना है जैसे यह पक जाता है ना साइट में कर देना है 2 मिने के लिए फिर हमें प्लेट में इसे गर्मा-कर्म सर्फ करना है जैसे हम इसे serve करेंगे साथी-साथ घी या टेल एक चमच भरके डाल देना है रैचिली फ्लेक्स और धनिया भी डाल देंगे और इसे गर्मा-गर्म सर्फ करेंगे बहुत ही टिस्टी लगता है आप भी ट्राइका लेजेगा और कामेंट करके जरू बताइगा कैसा लगा इसी तरह की नए वीडियो की अपडेट के लिए आप हमें इस आईटी पर इंस्ट्राग्राम पर फॉलो भी कर सकते हैं और अगर आपको ये रेसिपी वीडियो पसंद आयो तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले और सब्सक्राइब करें हमारी यूट्यूब चैनल लूटी यूटी और दोस्तों के सकते हैं